नमस्कार, NewsDrum LIVE के इस खास एपिसोड में हमारे दर्शकों का और हमारे वरिष्ठ सहयोगियों का स्वागत है। हम सबसे पहले ये बता दें आपको कि त्योहारों के मौसम के साथ-साथ चुनाव का मौसम भी आने वाला है और मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, तेलंगाना और मिजोरम में पाँच स्टेट में होने वाले चुनाव हैं। मध्य प्रदेश में भी बहुत सारी गहमा-गहमी चल रही है और राजस्थान में बहुत गहमा-गहमी चल रही है। अभी ये दो राज्य सेंटर पॉइंट है तमाम तरीके के डिस्कशंस के। राजस्थान पे आज हम चर्चा करेंगे, फोकस रखेंगे राजस्थान पे, क्योंकि हमारे वरिष्ठ सहयोगी औरंगजेब नक्शबंदी दिल्ली से आज ही ड्राइव करके राजस्थान पहुँचे और पहुँच करके उन्होंने जमीनी हालात का जायजा लिया। साथ में होंगे हमारे वरिष्ठ सहयोगी शेखर अय्यर और वो राजनीतिक विश्लेषक भी हैं। सबसे पहले चलेंगे औरंगजेब के पास। औरंगजेब, आप बताएँ क्या देखा आपने आज, आपके अनुभव से क्या लगता है क्या होने वाला है राजस्थान चुनाव में?
देखिए, मैं यहाँ थोड़ा लोकल जयपुर में आ, काफ़ी घूमा और लोकल से कुछ बात बात किया है, जिससे मुझे ये, मेरा अनुमान ये है अब कि कांग्रेस की सरकार बड़ी मुश्किल से ही आ, या तो कोई मिरेकल हो जाएगा तभी बच सकती है। और ये इररेस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट है कि वेदर बीजेपी वसुंधरा राजे को बागडोर देगी या नहीं देगी, एक एंटी इनकम्बेंसी सेट हुई है और मुझे लग रहा है कि वो एंटी इनकम्बेंसी अब इन चीज़ों से शायद दूर नहीं हो जाएगी। तभी मैंने कहा कि कोई अगर मुआवजा हो जाए तो तभी आ, हो सकता है, अदरवाइज मुझे लग रहा है कि आ, जैसे यहाँ परंपरा है राजस्थान में, वो पाँच साल के बाद बदलाव, तो मुझे लग रहा है कि इस बार भी वो परंपरा कायम हो रहेगी। देखिए, मैं इसलिए आपसे बोल रहा हूँ कि कुछ जैसे हम अक्सर जर्नलिस्ट जो है पहले टैक्सी में बैठ के पहले टैक्सी ड्राइवर को ही स्टार्ट करते हैं पूछना, उसके बाद दुकानदारों से या बाकी जगह कहीं चाय पीते हैं, कहीं ये करते हैं, तो टैक्सी ड्राइवर से ही स्टार्ट हो गया मेरा भी। तो वो बोलते ही गया कि नहीं कुछ भी कर ले, अब ये देखिए पाँच मोबाइल फोन देना या कुछ कुछ फ्रीबीज है, अब इस टाइम पे काम नहीं करेंगे, पहले किया होता तो शायद कर लेते। तो ये उन, उसका था। फिर मैंने दुकानदारों से भी पूछा, असल में मुझे लग रहा है शेखर जी ज्यादा इनका, इनका अनुभव बहुत ज्यादा है इसमें, मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं लोग अब यहाँ पे इन्होंने मन बनाया है कि चाहे कुछ भी कर ले, ये इनको विदाई करनी है।
तो अब ये सब चीजें ज्यादा, जैसे शेखर जी अभी हमसे बात कर रहे थे कि वसुंधरा राजे ने भी बहुत कुछ किया था, लेकिन वो जो ये साइक्लिक स्टेट होने का एक ये है, वो ऑलमोस्ट ऐसा है, लग रहा है कि ये अभी भी वो परंपरा कायम रहेगी।
तो इसका जो हिंट है वो तो राहुल गांधी ने तीन चार दिन पहले दे दिया था एक इवेंट में प्रतिदिन अखबार के, और उसके बाद कल अशोक गहलोत राजस्थान के मुख्यमंत्री ने भी पीएम से अपील की कि अगर हमारी सरकार नहीं बनती है तो आप हमारी योजनाओं को मत किल कीजिएगा। सो,
नीरज, नीरज बड़ा अजीब सा मैं ये था, और मैंने पिछली बार भी ये देखा है, ये राजस्थान में क्या होता है कि जो जाने वाली सरकार हो, जो उनकी स्कीम्स या प्रोग्राम्स है, वो आने वाली सरकार इंप्लीमेंट करती है और लास्ट में अनाउंस करते हैं ये। जैसे लास्ट टाइम अगर आपको याद हो, अशोक गहलोत ने वो जेनरिक मेडिसिन ये वो काफी की, तो वो वसुंधरा राजे ने इम्प्लीमेंट की। अभी अशोक गहलोत को फिर वसुंधरा राजे ने कुछ स्कीम्स अनाउंस कर दी, वो गहलोत ने इम्प्लीमेंट की। तो ये जो यहाँ पे एक अजीब सा ये चलता आ रहा है कि आप अनाउंस करो और अगली सरकार उसको पूरा कर देती है। तो जिस हिसाब से उन्होंने अपील की, मुझे नहीं लग रहा उनको अपील करनी चाहिए, वो तो ऑलरेडी कर लेंगे, अगली सरकार अगर आ गई वो, वो वैसे ही कर लेगी।
तो बेसिकली हम जो इसको रीड कर रहे हैं, शेखर जी के पास चलते हैं। शेखर जी, हम जो इसको रीड कर रहे हैं वो ऐसा लग रहा है कि राहुल गांधी ने जो बात बोली शायद वो पसंद नहीं आई और इसी में उसको उन्होंने दो प्लस दो मिला के चार और कर दिया, अपनी भी भागीदारी कर दी कि देखो जी हम भी बोल सकते हैं कि हमारी सरकार नहीं बन रही।
देखिए, राहुल गांधी जी एक अनकन्वेंशनल नेता हैं। देखिए, कई बातें कह देते हैं, कई बातें और कुछ बोलते हैं, ये तो चर्चा है। लेकिन ये वाली जो जो कमेंट है, जो काफी कवरेज हुआ, इसको लेकर कांग्रेस कार्यकर्ता के अंदर भी एक प्रकार से एक निराश आने का संभावना ज्यादा है, क्योंकि चुनाव तक, एक्चुअली चुनाव परिणाम तक कोई नेता ये नहीं कहता कि भाई अपना हालत बुरा है। मतलब प्राइवेटली भी पत्रकार से भी कह सकता है, लेकिन आजकल पत्रकार से भी नहीं कहते कि कहीं वो भी ना रिफ्लेक्ट हो जाए। ऐसे समय में, ऐसे समय में राहुल गांधी जी का हो सकता है, राहुल गांधी जी एक, एक मुझे लगता है कि वो जो कहते हैं ना कि ऐसा एक मूड में आप कुछ कह देते हो जो मे बी कहना नहीं चाहते। बट बात यह है नीरज जी, देखिए बीजेपी की जितनी मेरी जो जानकारी मिल रही है उनके लिए इतना इट्स नॉट सो ईजी, क्योंकि उनके लिए दो तीन चीजें उनके सामने जो चैलेंजेस है उसको लेकर आपने देखा होगा आज सुबह दो बजे तक, सुबह दो बजे तक जयपुर होटल में बीजेपी की कोर कमेटी मीटिंग चली, जिसमें अमित शाह जी और जेपी नड्डा दोनों समीक्षा लिए। देखिए उनके सामने दो प्रॉब्लम्स है। प्रॉब्लम क्या है कि लोकसभा चुनाव में, पिछले चुनाव में 25 लोकसभा सीट से 24 लोकसभा सीट बीजेपी को मिली थी, 24 out of 25, it's a high number, strike rate इतना था।
जी।
अब इनकी चिंता में दोनों चीजें, राजस्थान चुनाव भी जीतना है और लोकसभा चुनाव भी हमें क्योंकि सीट ज्यादा आना है तो राजस्थान एक is a good state for them. तो ऐसे समय में वो कैसा करेंगे, ये सोच को लेकर आप देखिए जो फॉर्मूला बात कर रही है। पहले हमने सुना है गुजरात फार्मूला की बात हुई थी जहां सब कुछ बदला गया, चीफ मिनिस्टर से लेकर कई मंत्रियों को हटाया गया, पूरा नए लोगों को टिकट दी गई, कई चीजें हुई। अभी अभी जो फॉर्मूला की बात हो रही है, जो मध्य प्रदेश फार्मूला, जो मध्य प्रदेश फार्मूला हमने देखा दो दिन पहले सेकेंड लिस्ट जारी हुई, जहां तीन यूनियन मिनिस्टर्स को कहा गया भाई आप चुनाव लड़ो, और वो भी एक प्रकार से तीन यूनियन मिनिस्टर्स और एक जनरल सेक्रेटरी को, और जब वो कोर कमेटी मीटिंग में थे लेकिन तभी उनको इंडिकेट नहीं हुआ कि फाइनली वो फैसला होगा भाई आप ही चुनाव लड़ो। इसलिए आपने देखा होगा जैसे कैलाश विजयवर्गीय जैसे नेता कहने लगे भाई हम तो उस मीटिंग में थे जहां सिचुएशन ये कि लेकिन मुझे ही चुनाव अब, अब लड़ने को कहेंगे मुझे पता नहीं था। लेकिन बात ऐसा है जो सुनने को जो चीजें आ रही है, कल जेपी नड्डा जी और अमित शाह जी भी इसी फॉर्मूले पे दे वर अप्रोचिंग। ये है भाई कैसे हम एंटी इनकम्बेंसी लोकसभा में भी कम करें और यहां भी कम करें। सब बात हो रही है कि विधानसभा में कम से कम 30-35% की सीटिंग को ड्रॉप कर देंगे, नंबर वन।
जी।
और ये जो लोकसभा एमपीज है जिनके खिलाफ उनको अभी सर्वे से लग रहा है कि एंटी इनकम्बेंसी इश्यूज उनको अफेक्ट कर रहे हैं, उनको कह रहे हैं भाई आप लोकसभा ये विधानसभा चुनाव लड़ो। तो वो उसमें तीन चार नाम चल रहा है। एक तो अपना गजेंद्र सिंह शेखावत स्वयं है जिनको कहा जा रहा है भाई आप जोधपुर, जोधपुर के विधानसभा चुनाव लड़िए, क्योंकि उन्होंने जोधपुर लोकसभा सीट जीते थे वैभव गहलोत को हरा के लोकसभा में।
जी जी जी।
अब उनको कहा जा रहा है भाई जोधपुर असेंबली सीट में ही आप, आप ये कीजिए, मतलब जोधपुर माना जाता है अशोक गहलोत के गढ़ है, तो गढ़ में ही आप एकदम डायरेक्ट मुकाबला कीजिए। वैसे और भी नाम आ रहे हैं, देखिए अभी कहा जा रहा है कि कैलाश चौधरी है हमारे केंद्रीय मंत्री है, उनको कहा जा रहा है भाई दूसरा कांग्रेस के हेवी वेट है हरीश चौधरी, उनके खिलाफ आप लड़िए। तो अब, अब ऐसे अब और भी नाम आ रहे हैं, राज्यवर्धन राठौर की नाम आ रहे हैं, दिया कुमारी की भी नाम आ रही है, और अर्जुन मेघवाल है अभी कानून मंत्री है, उनको भी कहा जा रहा है। तो एक प्रकार से वो लोकसभा को भी ध्यान में रख रहे हैं, ताकि क्योंकि प्रधानमंत्री का सोच है भाई लोकसभा में और यंग एनर्जी ले आओ और अनुभव नेता को थोड़ा स्टेट में करो ताकि स्टेट में और हमारी बैटल को सीरियस करें।
जी।
तो अगर 30-35% की बात हो रही है, काटने की बात हो रही है, आप सोच सकते हैं बीजेपी कर्नाटका में भी वही फॉर्मूला अपना अपना था कि कई लोगों को ड्रॉप किया, कई ये, लेकिन इस बार और थोड़ा केयरफुली जाना चाहते हैं। इसका मतलब है कि इट्स अ टफ बैटल। और तीसरा जो क्वेश्चन हमारे सबके मन में है, वसुंधरा राजे जी का क्या होगा, क्या वसुंधरा जी आ, कितनी भूमिका उनकी रहेगी?
जी।
एक बात तो तय है, जो कल की जो मीटिंग, जो रात भर जो मीटिंग हुई उससे क्लियर है, it will be a combined leadership that will be projected. मतलब एक संयुक्त नेतृत्व की बात करेंगे, कोई इंडिविजुअल नेता की नहीं है। इसका मतलब वसुंधरा राजे हो या गजेंद्र सिंह शेखावत हो या अर्जुन मेघवाल हो या जौनपुरिया हो, ये ये किन्हीं की किसी की एक प्रोजेक्शन नहीं होगी, कंबाइंड प्रोजेक्शन होगी, क्योंकि वो चाहते हैं कि भाई सब इस समय इस पर न फंसे।
पीएम मोदी।
तो और दूसरी बात देखिए, 2018 में एक बात हुई थी, उसमें क्या हुआ था कि इनकी सर्वे रिपोर्ट दिखाती थी कि जिन कैंडिडेट्स को दो ग्रुप्स जो थे, वसुंधरा ग्रुप और एंटी वसुंधरा ग्रुप, जो जिसकी टिकट के लिए बहुत प्रेस कर रहे थे, उनमें से कई लोग जो सर्वे में उतना उनके फेवरेबली नहीं था, फिर भी एक प्रकार से पीस रखने के लिए जो वसुंधरा चाहती थी उसको उनको भी टिकट दिया गया, उनमें कई लोग हार गए थे, जिसके वजह से कांग्रेस की आपने देखा होगा परफॉर्मेंस वाज वेरी गुड। इस बार हाई कमांड, जो बीजेपी का हाई कमांड है, वो नहीं चाहती कि भाई हम इस पे नहीं पड़ेंगे, जो विनेबल है उनको देंगे, और ठीक है हम उन उन फैक्शंस की बात सुन लेंगे, लेकिन वो डिसाइसिव फैक्टर नहीं रहेगी। तो ये सारे चीजें अभी शेप अप हो रहा है। इसका मतलब द बैटल इज सीरियस. जो ग्राउंड रिपोर्ट में, क्योंकि इनका लग रहा है कि अशोक जी, जय अशोक गहलोत का एक तो सचिन पायलट समाव उनकी फैक्शन को ठंडा किया गया है, अशोक गहलोत और सचिन पायलट के लेवल पे केमिस्ट्री किसी तरह अभी फिलहाल एक स्टेबल है, लेकिन ग्राउंड वर्क पे कैडर के अंदर किस तरह वो भाव बदला है या सचिन पायलट के लोगों को कितनों को टिकट मिला, ये सारे फैक्टर्स को भी बीजेपी ले रही है। तो फिर भी ये इनको मानना, बीजेपी को मानना है भाई कई चीजें जिनकी है, जो कई फ्री बीस कहिए, लोक कल्याण कार्यक्रम कहिए, वो गहलोत के लिए प्लस पॉइंट है। तो ये सब देखिए, पहला तो अभी मीटिंग हुआ था जो विमेन्स बिल को केंद्रित करके प्राइम मिनिस्टर ने एक रैली एड्रेस की अभी दो दिन पहले, इसके बाद से ही आप देख रहे हैं एक्टिविटी स्पीड अप हो रहा है। हो सकता है कि इस हफ्ते के अंत या अगले हफ्ते राजस्थान की पहली लिस्ट बीजेपी की आ सकती है।
जी, औरंगजेब से जानना चाहेंगे, अभी आपने शेखर जी ने सचिन पायलट और गहलोत के बीच में जो फ्यूड चल रहा है उसकी बात की, साथ ही साथ आपके पास क्या कोई ऐसी जानकारी है कि राजस्थान में चुनाव जीतने की रणनीति उतने जोर शोर पे बनाई जा रही है कांग्रेस के द्वारा जैसा कि अभी बीजेपी कर रही है?
देखिए, बीजेपी हर चुनाव को बहुत गंभीरता से लेती है, चाहे वो आप देखोगे जैसे डूटा का अभी आज मुझे कोई कह रहा था किस तरह से उन्होंने मैनेज किया, वो बड़ा सराहनीय है। लेकिन देखिए, राजस्थान की जहां तक बात है कांग्रेस की, सारी स्ट्रेटेजी जो है वो अशोक गहलोत की ही चलेगी। सिटिंग चीफ मिनिस्टर हैं और जिस तरह से आपको पता है जो उनका कार्यशैली है, तो वो किसी और को उसमें दखल देने का वो ज़्यादा वो देते नहीं है, स्कोप ही नहीं है किसी का। तो जिस तरह, हालांकि मैंने सुना कि अगर वो काफ़ी टिकटें बदल देंगे, जैसे बीजेपी करना चाह रही है, अगर कांग्रेस कुछ ऐसा करेगी तो काफी एंटी इनकम्बेंसी जो एमएलए के खिलाफ है तो कट्स हो सकती है। लेकिन गहलोत का वो है नहीं, उनका जो जैसे मैंने कहा कि वो तरीकाकार उनका वैसा नहीं है, वो अपने लॉयलिस्ट को देखेंगे कि वो जीत के आ जाए और वो बाद में अगर कोई ऐसा बन जाए कि जहाँ सचिन वर्सेस उनका हो जाए तो उनका पलड़ा भारी रहे। इस उसमें मुझे नहीं लग रहा है वो ज्यादा टिकटें काट सकते हैं, क्योंकि या काटेंगे, बहुत ही रेयर हो जाएगा अगर ऐसा कुछ हुआ। और हालांकि मैं आपको बता रहा हूँ ग्राउंड पे कि उन्होंने कुछ ऐसा कर रहा है तो काफी हद तक ये नहीं मैं कह सकता हूँ कि वापस आ जाएंगे, but to to a great extent वो अपना वो एंटी इनकम्बेंसी कट कर सकते हैं। जीत पाएंगे या नहीं वो अलग बात है। तो अभी ऐसे जितनी भी रणनीति है, जो भी इसमें जो करना है, प्लान है, रोड मैप है, ब्लूप्रिंट है, वो सब गहलोत ही कर रहे हैं, तो सारा उन्हीं के ठेकरे है ये।
तो मतलब सचिन पायलट तो ऑफ कोर्स उन सब चीजों से बाहर होंगे।
नीरज बिल्कुल बिल्कुल, आप देखेंगे कि उनका इन्वॉल्वमेंट मेरे ख्याल से वो बहुत ही कम हो गया है अब। पहले जितने वो नजर आ रहे थे अब खाली अपने टोंक में ही दिख रहे थे वो, लेकिन कहीं ना कहीं उनको भी लग रहा है कि ये वाला चांस, अगर देखिए अगर गहलोत वापस आ गए तो सचिन पायलट तो फिर गए, फिर कैसे आप उनको, अगर गहलोत के सरकार ये पहला हो, पहला ऐसा होगा बहुत सालों में कि वापस एक इनकम्बेंट सरकार वापस आ जाएगी, तो आपको लग रहा है कि गहलोत फिर उनको कोई मौका देंगे? ऐसा तो नहीं हो सकता है। तो सचिन पायलट के लिए भी ये विन विन है कि अगर गहलोत चले जाए तो वो रहे, उसके बाद अगले पांच साल जब नेक्स्ट चुनाव होगा तब वो फेस बन के आ जाए। तो मुझे लग रहा है कांग्रेस लीडरशिप भी कहीं ना कहीं यही जिस तरह से राहुल गांधी का
तो ये जो ये जो ये जो हाथ मिलाने का गहलोत और पायलट के बीच में प्रोजेक्ट किया गया था, दिखा के कि सब कुछ ठीक ठाक है कांग्रेस पार्टी में, उसका कोई फायदा नहीं होने वाला है।
नहीं नहीं नीरज, हमने वो हाथ कई बार देखा मिलते हुए, और फिर कई बार हमने देखा कि कैसे वो हाथ एकदम एक दूसरे से खिंच जाते हैं।
और
अगर आप देखोगे वो हाथ पहले मिले दो सौ दो हजार अठारह में, फिर बीस में तो सरकार ही गिरा दी थी सचिन पायलट ने, फिर मिले हाथ, फिर देखिए क्या हुआ। और अभी रिसेंटली जब कांग्रेस प्रेसिडेंट बनना था अशोक गहलोत को और सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनना था तो क्या हाल हो गया। तो मुझे कहीं ना कहीं वो जो एक आप कह रहे हो कि वो पैचअप नहीं होते दिख रहा है।
अभी अभी शेखर जी ने बताया कि गहलोत को उनके घर में घेरने की तैयारी है, आ, शायद शेखावत से को वहां से चुनाव लड़वाया जा सकता है। उसी तरीके से टोंक में भी सचिन पायलट को भी घेरने की तैयारी है।
हाँ जी,
और आपको लगता है कि सचिन पायलट को टोंक में खतरा हो सकता है? हमने सुना बिधूड़ी जो अब इतने ज्यादा फेमस हो चुके हैं वो टोंक के चुनाव प्रभारी बन गए।
देखिए बिल्कुल, और देखिए सचिन पायलट के लिए बीजेपी चैलेंज नहीं है, उनके लिए अशोक गहलोत भी चैलेंज है। और अशोक गहलोत का जो पॉलिटिक्स है वो काफी अपने जो राइवल्स है विद इन पार्टी उनको भी ठिकाने लगाने में काफी माहिर हैं, और हो सकता है कि इस बार वो वो सचिन पायलट को वो चैलेंज भी पूरा वो देखना पड़ेगा कि कैसे वो वहां उससे निपट जाए।
तो बिधूड़ी की टोंक में एंट्री से कोई फर्क पड़ेगा सचिन पायलट को?
देखिए ऐसा एज सच ऐसे नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन देखिए गुजरों में आ, वो हैं बड़े नेता और उनको लग रहा है कि उनके साथ काफी नाइंसाफी हुई है और उनको जस्टिस नहीं मिला है। वो मुख्यमंत्री के दावेदार थे 2018 में, उनको देना चाहिए और वो बैकिंग उनको अभी भी है बाय एंड लार्ज।
जी।
जी।
शेखर जी के पास आते हैं। शेखर जी, एक वसुंधरा को लेकर के मैं इस पे वापस आना चाहता हूँ। वसुंधरा के बारे में दो तीन आर्टिकल, इनफैक्ट तकरीबन पिछले छह महीने में जितने आर्टिकल मैंने लिखे हैं कि सब कुछ ठीक ठाक नहीं है राजस्थान में और शायद वसुंधरा जा सकती हैं, बिना उनको भेजे गए बीजेपी जीतेगी नहीं। बट जो अभी हमारी इस वक्त की बातचीत से जो समीकरण बनता हुआ दिख रहा है वो ये नजर आ रहा है कि वसुंधरा को बाहर भेजने की कोई जरूरत नहीं है, चली भी गई तो शायद जीत हार पे कोई असर नहीं पड़ेगा। तो मतलब पूरी की पूरी कवायद क्या है, वसुंधरा को उनकी जगह दिखाने की कवायद है या क्या है?
नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता है। देखिए, क्योंकि वसुंधरा को भी पता है कि जो राजस्थान के जो इलेक्ट्रल अरिथमेटिक है, जो पोजीशंस है, पोजीशनिंग भी है, उससे बिना बीजेपी उनका भी कोई उनकी ग्रुप के लिए कोई ज्यादा नहीं। देखिए, आप एक नेगेटिव एजेंडा में जाके कह सकते हो भाई मैं अलग हो जाऊंगा तो बीजेपी नहीं आएगी, वो अलग बात है, लेकिन आप आगे क्या करेंगे? और दूसरी बात, जब इतनी महिला आरक्षण की बात हो रही है, बाल महिलाओं को प्रोजेक्ट करने की बात हो रही है, हो सकता है इस असेंबली चुनाव में कई महिलाओं को ज्यादा टिकटें मिले, तो ये सब होने के समय में मुझे नहीं लगता है कि वसुंधरा को किनारे करेंगे या इग्नोर करेंगे, ऐसा नहीं करेंगे। और देखिए, एक दो मीटिंग में आपने देखा होगा अमित शाह ने भी कह दिया ऑर्गेनाइजर पहले वसुंधरा जी से आ, उनको एड्रेस करना है, उनको ये करना है, एक प्रकार से एक बैलेंसिंग एक्ट हो रहा है। और वसुंधरा राजे की जो जो समर्थक है उनका कहना है भाई आप जितना भी फॉर्मूला कर लो, सिटिंग को बदल लो, केंद्रीय मंत्री को चुनाव में लड़ा लो, लेकिन जब तक आप हमारे नेता को प्रोजेक्ट नहीं करेंगे तब तक कोई लहर होने की संभावना नहीं है। और इनका वसुंधरा जी का एक अलग प्रकार से अट्रैक्शन है। तो पार्टी के अभी यही है भाई, किसी तरह किसी को किनारा नहीं करना है, कम से कम नहीं दिखाना हम किसी को किनारा कर रहे हैं, और एट द सेम टाइम भाई उनको भी रखना है।
देखिए वसुंधरा जी का क्या प्रॉब्लम है, जब प्रधानमंत्री I mean Narendra Modi ji 2014 में केंद्र में आए प्रधानमंत्री बन के, वो चाहते थे कि वसुंधरा राजे उनके कैबिनेट में शामिल हो जाए। इतना तक मेरी जानकारी है, उनको डिफेंस पोर्टफोलियो ऑफर किया गया था, लेकिन वो एक प्रकार से उनकी मूड होती है, उन्होंने उस समय बोला नहीं नहीं मुझे दिल्ली नहीं जाना है, लेकिन वो आ जाते then she would have been the first defence minister of India, women defence minister. लेकिन उनको नहीं, मतलब पता नहीं उस समय क्या उनका था, उनका इच्छा ही नहीं था ये छोड़ने को, यानी तो कि उस, उस समय मुख्यमंत्री थी। अब, अब क्या हो गया है कि इस पीरियड में भी वो उतना सक्रिय भी नहीं है। देखिए ये पिछले पाँच साल में उन्होंने कोई एक्टिव भी नहीं रही, पार्टी में भी नहीं रही, और बार बार ये बात आई भाई उनका अशोक गहलोत से अच्छा है संबंध है। इसी वजह से जब सचिन पायलट एक बड़ा विद्रोह किए थे उस समय जो बीजेपी उनको सपोर्ट दे सकती थी उतना नहीं दी, केवल इतना तक वो हरियाणा लेके चले गए अपने समर्थकों के साथ, बस उससे ज्यादा कुछ नहीं हुआ, क्योंकि उस समय पुलिस केस लग गया था, अशोक गहलोत ने पुलिस को पीछे भेजा था, सबके खिलाफ केस कर दी थी, तो उतना ही हुआ, उससे ज्यादा कुछ नहीं हुआ।
जी।
और तो इसीलिए आप देखेंगे वसुंधरा राजे को भी साथ रखेंगे, but at the same time ये जो प्रोजेक्शन हो रही है भाई कंबाइंड जो संयुक्त लीडरशिप है उसी को बार बार कहा जाएगा, और मुख्यमंत्री पद का चीज को अभी बात नहीं कर रहे, कोई कैंडिडेट को नेम भी नहीं करेंगे। और एक, एक दूसरी बात इसमें हमें ध्यान रखना होगा यह है कि देखिए गजेंद्र सिंह शेखावत हो, राज्यवर्धन राठौर हो या अर्जुन मेघवाल is दलित लीडर है, तो ये सारे लीडर्स देखिए इनमें हर में कुछ ना कुछ प्लस पॉइंट्स है, कुछ नेगेटिव पॉइंट्स है। अच्छा, पार्टी समय चाहती है भाई कोई अपने, अपने ये इनके जो सपोर्टर्स है वो कम से कम इसमें न भड़के, एनर्जी कॉन्सेंट्रेट करे सीटें जीतने में। और दूसरी चीज नीरज जी, देखिए अभी जो जन आक्रोश रैली हुआ था, देखिए अक्रॉस राजस्थान जन आक्रोश रैली हुआ, उतनी अच्छी रिस्पॉन्स नहीं आई, यही कारण, ये फैक्शनल कारण से भाई कौन रैली ले जा रहा है, कौन वहाँ ऑर्गेनाइज कर रहा है, वो, वो देखे, ये वाले चीजें भी केंद्रीय लीडरशिप के सामने आया है कि जन आक्रोश रैली इतना जितना रिस्पॉन्स आनी चाहिए थी उतनी आई, इसलिए बार बार ये भी चला भाई अशोक गहलोत जीत जाएँगे और बीजेपी के लिए दिक्कत आएगी। लेकिन जैसे चुनाव नजदीक आ रहा है, जिस तरह आप देख रहे हैं कि battle are getting more and more closer, aspirants भी बड़े लगे हैं, सब अपने अपने एस्पिरेंट जो भी हैं अपने अपने चुनाव क्षेत्र में वो भी एक प्रकार से प्रचार भी शुरू किए, इन द होप टिकट मिलेगा। तो ये सब देखकर मुझे लगता है कि इट्स अ क्लोज बैटल।
Though people may not think that it is as close as Madhya Pradesh, but मुझे लग रहा है कि राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, मध्य प्रदेश में तो कह रहे हैं कि भाई upper hand is for Kamal Nath, upper hand is for Congress, और इसे एट बीजे बीजेपी के लिए बहुत दिक्कतें हैं, ये कह रहे हैं।
जी।
और छत्तीसगढ़ में ऐसा एक सिचुएशन है जहां पे क्या बीजेपी पहली लिस्ट तो जारी कर दी जिसमें ऐसी सीटें हैं जिस सीटें कभी जीती नहीं हो या पुअर सेकंड आए हो या थर्ड आए हो, और ज्यादातर सीटें हैं जो रिजर्व सीट्स है, ट्राइबल्स के लिए रिजर्व सीट्स है। तो ये अभी आज की पोजीशन है। लेकिन जैसे फर्स्ट लिस्ट जारी होगी राजस्थान, उसके बाद आप देखेंगे एक नया एनर्जी आ जाएगा, क्योंकि नामों को लेकर ये को लेकर एक प्रकार से उसमें मैसेज भी होगा और उसमें they will try to give a message, भाई इसमें वसुंधरा राजे की भी चल रही है, गजेंद्र सिंह शेखावत की भी चल रही है, बाकी सबकी चल रही है। और जहां पे कॉन्फ्लिक्टिंग इश्यूज है उसमें तय करेंगे हाईकमांड यानी प्रधानमंत्री और या अमित शाह।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सर। एक चीज हमें इस पूरी बातचीत से ये मैसेज मिला है और वो मेरे ख्याल से बहुत इंपॉर्टेंट है इस टाइम पे कि वसुंधरा राजे कहीं नहीं जा रही हैं, उनको एकोमोडेट किया जाएगा। किसी भी कैंडिडेट
हाँ, हो सक नीरज, इस मुझे लग रहा है कि बीजेपी को कर्नाटका से शायद वो जो कर्नाटका में उन्होंने येदियुरप्पा के साथ किया, उसके बाद थोड़ा सा वो अब संभल के ही चलेंगे।
जी। जी, और दूसरा दूसरा ये मैसेज मिलता है इस पूरी हमारी शो से कि बीजेपी ने अगर तीन चार बड़े नेता उतारने भी हैं तो किसी को मेरे ख्याल से ये गलतफहमी में नहीं रहने देगी ये पार्टी कि आप मुख्यमंत्री बन सकते हैं, आप मुख्यमंत्री बन सकते हैं, वजह की चुनाव के बाद फिर कहीं दिक्कत ना हो जाए अगर जीत जाते हैं। और तीसरा तो सबसे पहले बहुत ही इंपॉर्टेंट आपने बता दिया कि यहाँ पे फाइट बहुत क्लोज है, हो सकता है सत्ता परिवर्तन हो जाए, हम इन सब चीजों पे अटकलों में नहीं जाएंगे, बट बहुत बहुत शुक्रिया औरंगजेब भाई, आप जमीनी हालात से हमें वाकिफ कराने के लिए, और शेखर जी सारी एनालिसिस के लिए।
अब <laughs> वो देखिए, जमीनी हालात बदल बदल भी सकते हैं, कुछ क्या कह नहीं सकते हैं।
नहीं, वो तो अभी तो कह रहा हूँ कि हमें ज्यादा प्रेडिक्टेबल होने की जरूरत नहीं है, बट आज की जो आप सिचुएशन है वो आपने रखी।
हाँ जी हाँ, जो मैंने आज देखा बिल्कुल।
जी जी बिल्कुल। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दर्शकों का भी। फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ किसी खास मुद्दे पर।
Thank you.
Thank you.